हेलो गाइस, ये ITC का चार्ट है मेरे सामने और थ्री टू वन। अगर आप लोगों को ये समझ नहीं आ रहा है कि ये सामने आपके क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये क्या बता रहा है, ये सब क्या है यहाँ पे, तो इस video को एंड तक देखिएगा। और अगर आप लोगों को समझ में आ गया तो ये video भी आप छोड़ के जा सकते हैं। मेरा नाम है अपूर्व, मैं डेली मार्केट analysis वीडियोस बनाता हूँ, एजुकेशनल कंटेंट बनाता हूँ उन लोगों के लिए फ्री में यूट्यूब पे हिंदी में और Trading view पे इंग्लिश में, जिन लोगों को एक्चुअली में मार्केट में कुछ सीखना है। मेरा Telegram चैनल डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसमें आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों कंटेंट में, दोनों ऑडियो में कंटेंट मिलता रहेगा डेली basis पे। ठीक है, अगर मुझे स्केड्यूल मेरा कुछ इस तरीके से है कि संडे से लेके थर्सडे तक डेली मार्केट analysis रिपोर्ट्स होती हैं, उसमें intraday stocks, swing trading stocks, index के बारे में, वर्ल्ड मार्केट के बारे में और बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन चलते हैं। ठीक है, फिर वो सारे डिस्कशन हम पिकअप करते हैं अपने Telegram पे, उसकी जिसकी जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अब बात करते हैं कि फिर फ्राइडे को और सैटरडे को मैं क्या करता हूँ। तो सैटरडे को मैं अपने पेड मेंबर्स के लिए लाइव सेशंस रखता हूँ हर सैटरडे को, और मैं अपने फ्राइडे को क्या करता हूँ अगर पूछा जाए तो भाई फ्राइडे को और सैटरडे को भी कभी-कभार अगर टाइम मिल जाता है और अगर कुछ बहुत अच्छा होता है तो मैं कुछ स्टॉक्स वगैरह, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो गया या पेनी स्टॉक्स हो गया, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो आज का डिस्कशन टॉपिक है ITC. आपको पता है निफ्टी एकदम नीचे स्ट्रांगली गैप डाउन खुली थी, बहुत अच्छा फॉल आया था स्टार्टिंग में, स्ट्रॉन्ग फॉल आया था। उसके बाद एक V shape recovery, amazing V shape recovery आती है और फिर एक फॉल आता है आखिरी में। तो एट द एंड एक बुरा दिन था निफ्टी के लिए। वहीं पे अगर देखा जाए तो स्लाइटली खुलता है ITC आज और बूम कर जाता है। चलते हैं मंथली चार्ट्स पे और ITC का डिस्कशन अपना स्टार्ट करते हैं। ये जितना भी आपने स्टार्टिंग में देखा ये आप लोग अभी समझ जाओगे किस तरीके से बना है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट मैंने लिया है लोएस्ट पॉइंट से लेके ITC के टॉप मोस्ट पॉइंट तक लेके जाऊंगा मैं इसको और फिबोनाची रिट्रेसमेंट को बनाऊंगा। तो अपना टॉप मोस्ट पॉइंट है three hundred and three sixty seven point seven का, वहां तक मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल जो है यूज करा है देखने के लिए कि मार्केट कितना रिट्रेस कर चुकी है अपने पूरे, जब से आईपीओ लिस्ट हुआ है, जब से फोर पे था ITC बीस साल पहले, तब से लेके आज तक क्या सीन रहा है ITC का। तो ITC ने कोविड क्रैश जब हुआ था तो उसने 0.6 टच करके डबल बॉटम बनाया है यहाँ पे और उसका ब्रेकआउट देके उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है फिलहाल। पोटेंशियल स्टॉक में क्यों बात कर रहे हैं स्टॉक की हम लोग, क्योंकि इस स्टॉक में ना सिर्फ पोटेंशियल है अपने ऑल टाइम हाइस को छूने का, जो कि करंट मार्केट प्राइस से है गाइस 62%। तो बत, तो मतलब अगर सोचो कोई बंदा इसमें वन लाख क्वांटिटी भी लगाता है तो उसके पास पोटेंशियल है कि वो ITC ITC के स्टॉक में अकेले सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज कमा सकता है। ठीक है, तो इतना पोटेंशियल अगर है किसी स्टॉक में तो क्यों ना उसको एनालाइज करा जाए। ठीक है, तो अभी फिलहाल क्या दिख रहा है यहाँ पे 0.5 और 0.3 के बीच में ये ट्रेडिंग चल रही है यहाँ पे स्टॉक की। अब थोड़ा फास्ट होगा एनालिसिस, थोड़ा ग्रैब करने की कोशिश करिएगा। ओके, एंड टारगेट रखते हैं इस video का टारगेट रखते हैं लाइक एम का, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे थे कि तुम रखते नहीं हो, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि तुम रखने लग गए हो, but whatever it is, like aim एक वो होता है कि लोगों को कितना इंटरेस्ट आ रहा है। Not for likes, I am not doing it for likes, ना मैं कभी लाइक्स के लिए करूँगा, बट लाइक से पता चलता है कि क्या ये कंटेंट आपको पसंद आ रहा है या नहीं। तो लाइक एम इस video का रहेगा 75, ठीक है, सो that मैं हर सैटरडे को कुछ ना कुछ एनालाइज करता रहूँ इस तरीके से। ओके, तो let's move on. तो बात करते हैं कि अब 0.5 और 0.3 के बीच में ये रिट्रेसमेंट खा रहा है, रिजेक्शंस भी खा रहा है। तो सबसे पहले अपने एक लाइन बना लेंगे यहाँ पे 0.3 पे इस तरीके से, एंड एक ऊपर की तरफ लाइन बना लेंगे। तो ये दोनों फिबोनाची लेवल्स हैं, याद रखना। पिंक जो मोटी थोड़ी थिक लाइन से बनाया है वो फिबोनाची लेवल्स है। वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं और देखते हैं कि स्टॉक क्या कर रहा है। अब यहाँ पे एक गिरावट आई और उसके बाद ये बियर फ्लैग टाइप का पैटर्न यहाँ बना रहा है, एक कंसोलिडेशन में है, ठीक है। बियर फ्लैग क्यों बोल रहा हूँ मैं उसे क्वेश्चन मार्क, क्योंकि एक फॉल ज्यादा बड़ा है, उसके बाद कंसोलिडेशन ऊपर के लिए धीमे है, फॉल बड़ा है, कंसोलिडेशन ऊपर के लिए धीमे है, तो मतलब नीचे ब्रेकडाउन हो सकता है स्टॉक का, राइट। तो क्या करें, तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो ऊपर का फॉर्मेशन हो रहा है, क्या ये इस तरीके से हो रहा है कि ऐसे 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 जा रहा है, ऐसे ऐसे करके, तो ये एक डिप आती, ठीक है। इसका मतलब कि ये क्या हुआ, ये कर्व हो गया या फिर लोअर हाइज बनते हैं। बट यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, हायर लोस, फिर सेम बेस, हायर लो, फिर इस तरीके का एक बेस बना है यहाँ पे, बट एक हायर लो बन चुका है यहाँ पे और हायर हाई का फॉर्मेशन हो रहा है। तो अगर देखें तो मिड टर्म में, लॉन्ग टर्म में तो बहुत बुलिश है, दिख ही गया हमें, ठीक है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट से मिड टर्म में ये एक हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन बना रहा है, ठीक है। और अगर ऊपर से देखा जाए, ठीक है, तो एक लॉन्ग टर्म और मिड टर्म के बीच का जो एक होता है सीन, उसमें ये फॉल करके ऊपर आ रहा है धीमे धीमे। तो अब देखते हैं कि फिबोनाची टूल रखते हैं ऊपर से लेकर नीचे तक, तो एक्सटेंशन हमें पता चलेगा कि कितने एक्सटेंशन पे मूव कर रही हैं चीज़ें। ये आपका 0.5 रिट्रेसमेंट टूल है। और अगर आप ध्यान से देखो तो अब जो मंथली था, जो मंथली के फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स थे, उनको मैंने मैच कर दिया है वीकली के साथ। थोड़ा बहुत इधर उधर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें एक और नया लेवल मिल गया ये, ठीक है। तो इस लेवल को हम मार्क कर लेंगे और इसके जस्ट ऊपर यहाँ पे भी हम एक मार्कर डाल देंगे। तो इतने सारे लेवल्स हमें मिल गए, रेजिस्टेंस, सपोर्ट, डिमांड सब कुछ मिल गया यहाँ पे हमें। अब इसको हम लोग मार्क कर लेंगे इस तरीके से और इसको हम लोग दूसरा एक कलर दे देंगे क्योंकि अभी हमें अलग-अलग कलर्स यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है। अब अगर एक और चीज़ अगर आप ध्यान से देख रहे हो कि यार जब भी एक हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन बनता है, काफ़ी प्रिसाइजली एक हायर हाई का लो, लो का फॉर्मेशन जब बनता है तो मोस्ट ऑफ द टाइम क्या देखने को मिलता है, एक इस तरीके का पैरेलल चैनल देखने को मिलता है। और अगर यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो, ठीक है, अगर आप ध्यान से देखो, समझने की कोशिश करो कि क्या हो रहा है इस एरिया पे, तो you will get to know कि बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लिया, node number one, node number two and node number three। तो तीन बार रेजिस्टेंस लेके गिरावट हुई। और ये वाला तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इसलिए आया, देखो कितनी बड़ी एनगल्फिंग कैंडल है। उसका रीजन क्या है कि भाई यहाँ पे वीकली रेजिस्टेंस था, सप्लाई जोन था उस सप्लाई जोन से और पैरेलल चैनल का जो प्रोजेक्टेड एरिया था उसका भी रेजिस्टेंस था, द डबल रेजिस्टेंस। अब अगर नीचे देखा जाए तो सपोर्ट, सपोर्ट और सपोर्ट लेके आ रहा था, ठीक है, और यहाँ से भी काफ़ी विक बेस्ड सपोर्ट है, ठीक है। तो अगर देखें तो एक सपोर्ट ले लिया है और पिछले दो हफ्ते की सेलिंग को ओवर कर दिया है आज, ठीक है, और आज की फ्राइडे की क्लोजिंग में। तो अगर आप देखें, अब डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं, एंट्रीज और पॉसिबिलिटीज़ की बात करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे एक गैप है, उस गैप की बात करेंगे, बट उससे पहले आ, सबसे पहले मैं बताता हूँ कि किस पैटर्न को हम ट्रेड कर रहे हैं, कैसे ट्रेड कर रहे हैं। तो ये पैटर्न का नाम है ब्रॉडनिंग पैटर्न, जिसे हम ट्रेड कर रहे हैं ITC में, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो तो आपको पता चलेगा कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो पांच बार ये रिजेक्शन खाया है इस एरिया से और रिस्पेक्ट करी है एक बार, और चार बार रिजेक्शन खाया है। एक बार ब्रेकआउट दिया तो ऊपर गया, दूसरी बार सपोर्ट लिया, बड़े ब्रेकडाउन दिया तो नीचे आ गया, फिर रीटेस्ट लेके फिर गिरा, फिर बार बार इस पे रिजेक्शन मिलते रहे। और अगर यहाँ देखें तो वन, टू और थ्री टाइम्स इस नीचे वाली ट्रेंड लाइन को सपोर्ट पे लिया है। गॉट it. अब इनको मैं हटा देता हूँ। अब बात करते हैं डिमांड जोन्स की। तो डिमांड जोन की बात करें तो मुझे ये एक अच्छा डिमांड जोन यहाँ दिख रहा है, एंड साथ साथ में क्या पता चल रहा है कि यहाँ से सब डिमांड आती है स्टॉक में, फिर से 210 के लेवल से डिमांड आती है और फिर एक बियर ट्रैप सेटअप क्रिएट होता है, मतलब ब्रेक हुआ और गैप अप होके, एक अच्छे से गैप अप होके स्टॉक जो है ऊपर आ गया। तो क्लियर कट पता चल रहा है कि स्टॉक ने रीगेन कर लिया बुलिश पावर और वीकली टाइम फ्रेम्स पे अच्छी क्लोजिंग दे दी इन लेवल्स के ऊपर फिर से, ठीक है। तो इससे काफी कुछ क्लियर होता है कि ये ये लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अब तीन टाइप की एंट्रीज बन सकती हैं ITC में, उन तीन टाइप की एंट्रीज के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा गैप है यहाँ पे ITC में, ठीक है। इस गैप को हम डिनोट करेंगे रेड से। तो ये एक गैप है ITC में। अब देखो क्या हो सकता है प्रोजेक्ट प्रोजेक्शंस मेरे, ठीक है। प्रोजेक्शन है कि ये एक बार में ब्रेक कर जाए, प्रोजेक्शन है कि ये ट्रेंड लाइन को सप्लाई जोन को हिट करे, ठीक है, जिसको रेजिस्टेंस मानता था उसको अब सपोर्ट माने या फिर और उसके ऊपर निकल जाए, ठीक है, इस तरीके से। अब ये जो गिरावट है ये यहाँ तक भी आ सकती है और फिर उसके ऊपर, तो ये दोनों एक चीज़ हो गई, बट ये एक अलग टाइप की चीज़ हुई, ठीक है। तो डायरेक्ट ब्रेकआउट वर्टिकल मूवमेंट में आएगा और ये एक पुल बैक लेके एक ब्रेकआउट दिया, इसका मतलब आपको एक और नोड मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नोड मिला और फिर गया, तो ये एक मूवमेंट है, ये एक मूवमेंट है। और अब एक और मूवमेंट मिल सकता है कि यहाँ कहीं पे आके वो कंसोलिडेशन दे के ऊपर चलना चालू हो जाए, थर्ड मोमेंटम। अब फोर्थ मोमेंटम हो सकता है कि वापस सपोर्ट लेवल्स पे आके फिर एक मोमेंटम देता है अंदर के लिए यहाँ पे। अब ये तो दो, दोनों प्रोजेक्शन बनाए हैं, ये दोनों भी सेम है, ठीक है। अब मैं इनको रेटिंग्स देता हूँ किस तरीके के ब्रेकआउट्स या फिर आपका ये ट्रेड एंट्री होंगी। करंट मार्केट प्राइस पे जो एंट्री नहीं करना चाहता थोड़ा वेट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और ना ही रिकमेंडेशन है, कोई डिस्क्लेमर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और ना ये कोई कॉल है और ना मैं देता हूँ। और डिस्कशंस के लिए Telegram जरूर ज्वाइन करिए, ठीक है। और ये मैं इसको देता हूँ टू स्टार, इसको देता हूँ मैं आपको three star. And the reason बहुत ही सिंपल है कि आपको यहाँ पे मिल रहा है वेट अ मिनट, यहाँ पे आपको मिल रहा है कि एक पुल बैक के बाद हायर लो का फॉर्मेशन हुआ और एक नोड भी मिल गया, तो ये 3 स्टार ट्रेड है जब यहाँ से ब्रेकआउट मिलेगी। बट अगर यहाँ से ऊपर आता है तो आपकी वो 2 स्टार ट्रेड है कि आपको फिर से नीचे के लेवल्स में स्टॉक मिल गया जिससे वो ऊपर का एंटिसिपेटरी ब्रेकआउट दे। बट अगर डायरेक्ट ब्रेकआउट देता है तो हाँ एक मोमेंटम आ सकता है, बट क्या हो सकता है कि वो मोमेंटम बहुत जल्दी फिजल आउट हो हो सकता है क्योंकि वर्टिकल रैली आ रही है, ठीक है। तो वो एक लेस प्रोबेबल मूवमेंट रहेगा, ये हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड है सबसे ज़्यादा ये। तो thank you so much for watching the video. I hope आपको कुछ समझ में आया हो, कुछ एजुकेशन इससे मिली हो, ठीक है। एंड Telegram ज़रूर फॉलो करिएगा, उस पर डेली मार्केट एनालिसिस वीडियोस और फ्राइडे सैटरडे को कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग मैं डालता रहता हूँ, ठीक है। और बात करें तो एंटिसिपेटरी लेवल्स की, तो अगर ये और ऊपर आता है इनसे, मतलब अगर ट्रेड लेने के बाद यहाँ आता है तो एक अच्छे कंसोलिडेशन के बाद अगर ब्रेकआउट्स मिलता है तो ऊपर के अगर टारगेट्स की बात करें हम तो टारगेट्स कुछ इस तरीके से रख सकते हैं कि ये जोन जो है 265 से लेके 251 का जो जोन है, यहाँ पे 255 का जो जोन है ये मैं रख सकता हूँ टारगेट नंबर 1, ठीक है। ये जोन, ये टारगेट नंबर 1 जोन है। और फिर जो और ऊपर का जोन जो बनेगा वो अराउंड अराउंड 280 से लेके 285 के लेवल्स तक का बनेगा। वीकली टाइम फ्रेम्स पे चलते हैं एक सेकंड के लिए और इस जोन को डिफाइन कर लेते हैं यहाँ पे ऐसे और ऐसे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी रेजिस्टेंस आपको मिला है, इस जगह से भी रेजिस्टेंस मिला है एंड यहाँ से भी मिला है, तो इन दोनों लेवल्स को भी लेंगे और यहाँ पे ये इस तरीके से मिल भी रहा है। तो ओके, तो ये आपके कुछ और टारगेट्स है ऊपर के लिए ITC में। मैक्स टारगेट 305 दिख रहा है फिलहाल तो, बट इन्वेस्टमेंट बेसिस पे इस तरीके से एक प्लानिंग करी जा सकती है, ठीक है, और वो प्लानिंग आपके सामने है। Thank you so much for watching the video. I hope आपको कुछ समझ में आया हो। Share this video with those, उन लोगों को ये वीडियो पहुंचाओ जिन लोगों को एक्चुअली में स्टॉक मार्केट में कुछ सीखना है। Thank you so much for the support and like aim is 75। I hope आप लोग इसको पूरा कर दोगे and I will keep making these videos. Thank you so much. Next video में मिलते हैं जो कि कल आएगा या तो फिर परसों आएगा। Thank you so much.